नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो सूचना सहायक भर्ती से related most important MCQ series जो कंप्यूटर विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो क्वेश्चन संख्या 76 से स्टार्ट करते हैं और आज की अपनी जो क्लास है 40 नंबर। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। चलते हैं क्वेश्चन 76। विंडोज़ में निम्न में से कौन सी माउस तकनीक का प्रयोग नहीं होता है? तो माउस तकनीक का प्रयोग कौन सा नहीं होता है? ड्रैगिंग होता है, डबल क्लिकिंग होता है, क्लिकिंग होता है और लेफ्ट क्लिकिंग होता है, लेकिन यहाँ पे लिफ्टिंग नहीं होता है। विंडोज में खुले हुए प्रोग्राम के बीच अदला बदली के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो अदला बदली के लिए जो प्रयोग किया जाता है वो कौन सी की यूज की जाती है? ऑल्ट के साथ टैब। एलसीडी का पूरा नाम क्या है? तो एलसीडी का जो पूरा नाम है वो है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एलसीडी का पूरा नाम क्या है? Liquid crystal display. और एलईडी की फुल फॉर्म ध्यान रखें, लाइट इमिटिंग डायोड। दुनिया में सबसे अधिक कंप्यूटर वाला देश इनमें से कौन सा है? दुनिया का सबसे अधिक कंप्यूटर वाला जो देश है वो है संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका। भारत में इंटरनेट उपभोक्ताओं की सर्वाधिक संख्या इनमें से कौन से राज्य के अंदर पाई जाती है? तो ये कौन से राज्य के अंदर पाई जाती है? तो ये जो राज्य है वो है अपने Maharashtra, Bombay. Mechanical computer, mechanical calculator का निर्माण किसने किया था? तो मैकेनिकल कैलकुलेटर का आविष्कार जो है, सॉरी निर्माण जो है ब्लेज पास्कल ने किया था। आईबीएम, आईबीएम जो है इंटरनेट बिजनेस मशीन, ये एक कंपनी है। क्या है ये? एक कंपनी। इंटरनेट को इंटरनेट से जोड़ने में, कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में कौन मदद करता है? तो इंटरनेट से जोड़ने में जो मदद करता है वो कौन करता है? नेटफिट, ब्राउजर या केबल। तो ये जोड़ता कौन है? ब्राउजर के द्वारा ही इंटरनेट चलाया जाता है। कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को इनमें से क्या कहा जाता है? तो हमेशा ध्यान रखें सिस्टम बोर्ड को ही क्या कहा जाता है? सर्किट बोर्ड कहा जाता है। और सर्किट बोर्ड को ही क्या कहा जाता है? मदरबोर्ड कहा जाता है। एचटीएमएल, एचटीएमएल एक लैंग्वेज है। कौन सी लैंग्वेज है? ये है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जो वेब पेज बनाने के लिए यूज किया जाता है। कीबोर्ड, कीबोर्ड में फंक्शन कीज, फंक्शन कीज कितनी होती है कीबोर्ड में? वो होती है फंक्शन की 12। तो आपको ध्यान रखना है F1, F2, F3, F4, very important question रहेंगे ये। और F5, F7, F11 और F12। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं F1 का मतलब जो होता है हेल्प से related, F1 help, F2 rename और F3 search के लिए, और F4 रीडू कमांड होता है, और F5 रिफ्रेश और स्लाइड शो के लिए, रिफ्रेश और स्लाइड शो कमांड जो पावर पॉइंट में होता है स्लाइड शो के लिए। F7 spelling and grammar, spelling and grammar of F11 जो होता है चार्ट के लिए, और F12 जो होता है सेव एस के लिए यूज किया जाता है।
कंप्यूटर की भौतिक बनावट इनमें से क्या कहलाती है? तो भौतिक बनावट जो होती है उसे हम क्या कहते हैं? हार्डवेयर। डॉस, डॉस का पूरा नाम डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, बिल्कुल राइट, बिल्कुल इजी क्वेश्चन। टेक्स्ट में हमारी पोजीशन कौन दिखाता है? ये दिखाता है कर्जर। इजी क्वेश्चन है, वेरी करते रहिए आप साथ साथ। गेम खेलना, इनमें से किस की मदद से आसानी से गेम खेला जाता है? वो खेला जाता है इनपुट डिवाइस कौन सा? जॉयस्टिक के माध्यम से। एम एस वर्ड किसका उदाहरण है? ध्यान रखें एम एस वर्ड एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, क्योंकि एम एस वर्ड को यूज कौन करेगा? यूजर। यूजर जो यूजर वर्क करता है उससे सॉफ्टवेयर को क्या कहा जाता है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहा जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो विंडो सेवन, विंडो एट वगैरह जो होता है वो ओ एस होता है। जो विंडो सेवन है, विंडो एट है या विंडो टेन है या विंडो इलेवन जो लेटेस्ट चल रहा है, ये जी आई बेस ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। और सी आई बेस ऑपरेटिंग सिस्टम अभी जस्ट नाम आया था जिसका नाम क्या था? डोस ऑपरेटिंग सिस्टम। और एक होता है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर में काम करने के लिए किसी सॉफ्टवेयर का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किसके द्वारा किया जाता है? ये किया जाता है एप्लीकेशन के माध्यम से। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक का नाम क्या है? तो ये है पॉल एलन और बिल गेट्स। तो यहाँ पे सही आंसर आएगा सी। जल्दी जल्दी बताइए, एम एस ऑफिस कौन सी कंपनी ने तैयार किया था? एम एस ऑफिस की जो कंपनी थी वो थी माइक्रोसॉफ्ट। कौन सी कंपनी थी? माइक्रोसॉफ्ट। इनमें से कौन सा निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है? तो निःशुल्क ईमेल कौन? रेडिफ मेल, याहू मेल, हॉटमेल। तो सही आंसर आएगा यहाँ पे D. Very important question D, याद रखें ये। पैकमैन, तो ध्यान रखें पैकमैन का सुनते ही समझ लो ये किससे रिलेटेड था? खेल से संबंधित। तो आपको आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर इनमें से कौन से काम के लिए तैयार किया गया था? ये खेल के लिए, मतलब गेम खेलने के लिए यूज किया गया था। वेब पेज को रीलोड करने के लिए इनमें से कौन सा बटन दबाया जाता है? तो वेब पेज को रीलोड करना हो तो कौन सी की यूज होती है? एफ फाइव, जो रिफ्रेश की शॉर्टकट की होती है। किसकी होती है? रिफ्रेश की। तो सही आंसर रहेगा सी। ऑरकल, ऑरकल एक डेटाबेस सॉफ्टवेयर होता है, तो सही आंसर रहेगा यहाँ पे बी। तो जल्दी जल्दी बताइए 99 का क्या आंसर होगा? 99 का होगा सूचना राजपथ किसे कहते हैं? तो सूचना राजपथ कहते हैं इंटरनेट को। किसे कहा जाता है? इंटरनेट को। जल्दी से बताइए टेली, जब टेली आ जाता है तो समझ में आ जाता है क्वेश्चन ये किससे रिलेटेड है? अकाउंटिंग से रिलेटेड। टेली किसमें होती है? अकाउंटिंग, जो हिसाब किताब करने के लिए काम आती है। अक्षरों तथा चिन्हों, अक्षरों तथा चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि को क्या कहते हैं? तो ये ध्यान रखें यहाँ पे, तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है उसे कहते हैं कोडिंग सिस्टम। इनमें से किसका संबंध कंप्यूटर प्रोसेसर से नहीं है? प्रोसेसर मतलब सीपीयू से संबंधित नहीं है वो बताना। जैसे आई सेवन एक सीपीयू है, एंड्रॉयड, सेलेरियन और डुअल कोर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एंड्रॉयड जो होता है क्या होता है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो यहाँ पे 102 का सही आंसर क्या होगा? वो होगा बी। भारत का पहला कंप्यूटर इनमें से कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ पे स्थापित किया गया था? ये किया गया था भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता के अंदर। सही आंसर ए।
इनमें से कौन इनपुट इकाई है? इनमें से कौन सी एक इनपुट इकाई है जो कंप्यूटर के इंफॉर्मेशन अंदर जाती है उसे हम क्या कहते हैं? इनपुट। जैसे कीबोर्ड होता है इससे इंफॉर्मेशन अंदर जाती है इनपुट, ये भी स्कैनर इनपुट। तो सही आंसर आएगा डी। और स्कैनर के बारे में वेरी इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखें, ओसीआर स्कैनर, ओएमआर स्कैनर के बारे में, फिर बीसीआर के बारे में और फिर एमआईसीआर के बारे में। तो ये जो होते हैं फोर स्कैनर होते हैं, ये करेक्टर को स्कैन करता है, ये मार्क को स्कैन करने के काम, और ये बार कोड जो कोई भी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन होती है उसके लिए। तो ये फॉर्मेट ध्यान रखें। और बैंक में चेक को रीड करने के लिए कौन सा स्कैनर यूज किया जाता है? एमआईसीआर स्कैनर यूज किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट 105 क्वेश्चन। कंप्यूटर का हिंदी में क्या नाम है? कंप्यूटर का हिंदी में नाम क्या है वो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे वेरी इजी क्वेश्चन है, वो है संगणक। पहले कंप्यूटर माउस का निर्माण किसने किया था? तो माउस का आविष्कार जो किया था ये किया था डगलस एंजलबर्ट ने। सही आंसर बी। जब किसी हम किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं उस समय डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ स्टोर होता है? अस्थायी रूप से स्टोर होने के लिए हमेशा ध्यान रखें ये कहाँ पे होता है अस्थायी रूप से। परमानेंट सेव जो होता है वो कहाँ पे होता है? हार्ड डिस्क में, जिसे हम बोलते हैं सेकेंडरी स्टोरेज। और रैम जो होती है एक प्राइमरी मेमोरी होती है और ये एक टेम्परेरी मेमोरी है। तो टेम्प मेमोरी कौन सी होती है वो ध्यान रखें कौन सी होती है? रैम। पहले से चल रहे कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? तो पहले से जो चल रहा होता है उसे रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? हमेशा ध्यान रखें क्या कहते हैं? रीबूटिंग। क्या कहा जाता है? रीबूटिंग। डॉट कॉम डोमेन का संबंध इनमें से कौन से क्षेत्र में होता है? तो डॉट कॉम जो होता है ये कॉमर्शियल संबंधित मतलब व्यवसाय से संबंधित है। तो यहाँ पे 109 का जो सही आंसर है वो है व्यापारिक व्यापारिक संस्था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग होते हैं। तो फर्स्ट पीढ़ी में जो यूज होता था वो होता था वैक्यूम ट्यूब, और सेकंड जनरेशन में जो यूज होता था वो ट्रांजिस्टर, और थर्ड जनरेशन में जो यूज होती थी वो कौन सी? आईसी। ये ध्यान रखें। समग्र डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए निम्न से किसका प्रयोग किया जाता है? तो सेलेक्ट करने के लिए जो कमांड यूज होता है वो होता है कंट्रोल के साथ ए। कंट्रोल एन का मतलब होता है न्यू फाइल लेने के लिए, कंट्रोल एच का मतलब होता है यहाँ पे रिप्लेस करने के लिए, रिप्लेस के लिए कंट्रोल एच, या फिर हम कह सकते हैं फाइंड एंड रिप्लेस। तो ये किसका यूज किया जाता है? कंट्रोल एच का यूज किया जाता है। तो दोस्तों आज का सेशन आपको बहुत ही पसंद आया होगा, तो चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास कल। Thank you.